Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest.
दोस्तों, मैं dm Pandit एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आप आज से हमें ना economy economics इको का इको का सिलेबस चालू करेंगे, ठीक है। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की सी बी एस ई से रिलेटेड है, ठीक है। आपको पता ही है ट्वेल्थ का सिलेबस ही इलेवेंथ में कर दिया था कोरोना के, कोरोना से पहले ही, ठीक है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ का मतलब सेम सेम कर दिया था कुछ, और इस बार तो बहुत सारे टॉपिक ही कट गए, ठीक है। मतलब अब तो इलेवेंथ में इतने सारे टॉपिक काट दिए और ट्वेल्थ में भी बहुत सारे टॉपिक काट दिए। लेकिन है ना, हम हमें क्या करना है, वो जो टॉपिक काट दिए उसकी बात तो ठीक है कि आपको पढ़ना नहीं है, क्यों टाइम वेस्ट करें, लेकिन ये ध्यान रखना आप अगर ज़्यादा चीज़ पढ़ोगे ना उससे आपको ही फ़ायदा होगा, ठीक है, क्योंकि आपके पास टाइम भी है, ठीक। तो मैं ना अब आज से एक एक करके वीडियो बनाऊंगा, ठीक। और इसमें क्या करेंगे, ट्वेल्थ की economics के जितने भी टॉपिक्स हैं ना सबको कवर करेंगे। थोड़ा पहले क्या करेंगे, पहले ऊपर ऊपर से वीडियो बन वीडियो बनाऊंगा, मतलब पहले एक बार इंट्रो इंट्रो की, ठीक है, और उसके बाद उसे डीप अंदर से ढंग से करके उसका पोस्टमार्टम कर देंगे, ठीक है, पोस्टमार्टम कर देंगे। तो यही है। फिर आप पह, आज पहली वीडियो है, ठीक है। इलेवेंथ इलेवेंथ का जो जो ट्वेल्थ में था वो इलेवेंथ में दे दिया गया, पहला चैप्टर है जो भी, ठीक है, उससे रिलेटेड वीडियो है। चलो देखते हैं आज के में है क्या, ठीक है। इंट्रो है आज, देखो ध्यान से देखना ये क्या लिखा है। अर्थशास्त्र पढ़ने में तो आ रहा होगा ना, एक मिनट क्या हो गया हाँ। अर्थशास्त्र एक मानवीय व्यवहार का विज्ञान है। क्या है अर्थशास्त्र, क्या है? एक मानवीय व्यवहार का विज्ञान है। एक मिनट यार, कलर ढंग का आ जाए। अर्थशास्त्र एक मानवीय व्यवहार का विज्ञान है जिसका संबंध दुर्लभ संसाधनों का वैकल्पिक, ठीक है, दुर्लभ संसाधनों का वैकल्पिक उपयोग में इस प्रकार बंटवारा करना है कि उपभोक्ता अपनी संतुष्टि को अधिकतम कर सके और उत्पादक अपने लाभ को प्राप्त कर सके तथा समाज में अपने सामाजिक कल्याण को अधिकतम कर सके। मतलब क्या है इसका, अर्थशास्त्र का मतलब क्या है? अर्थशास्त्र मानव विज्ञान का व्यवहार का वो विज्ञान है, मतलब जो मानव है ना वो व्यवहार करता है, ठीक है। मानव का जो व्यवहार होता है ना, जिसमें जिस व्यवहार में क्या होता है, उस व्यवहार में, अर्थशास्त्र वाले व्यवहार में क्या होता है, ध्यान से समझना कि जिसका संबंध दुर्लभ संसाधन हो, दुर्लभ मतलब होता है खत्म हुए हुए या बहुत कम, जो कि बहुत कम क्वांटिटी में है। संसाधन मतलब जिनका भी हम प्रयोग करते हैं, जैसे पानी है संसाधन है ना, और कोयला है संसाधन है ना। जैसे कि अब ये दुर्लभ बोल रहा है तो दुर्लभ ये समझ लो जैसे पेट्रोल है, खत्म होने वाला है ना, कुछ सालों बाद शायद पैंतालीस पचास साल बाद बहुत कम पेट्रोल ना के बराबर बचेगा आगे आगे जनरेशन में, तो उसी को दुर्लभ कहते हैं जो कि बहुत कम हो, ठीक है। संसाधन का वैकल्पिक प्रयोग, वैकल्प मतलब एक दो तीन चार, चार विकल्प है आपके पास, ठीक है। मतलब कितने विकल्प है, ऑप्शंस जो होते हैं ना वो विकल्प कहलाते हैं। तो आपके पास एक दो तीन चार विकल्प है, तो इसमें से जो सबसे अच्छा लगेगा ना आप उसका यूज़ करोगे, इसी को बोलते हैं वैकल्पिक उपयोग। वैकल्पिक उपयोग में इस प्रकार बंटवारा करना कि उपभोक्ता, उपभोक्ता कौन होता है, जो भी किसी चीज़ का उपभोग करता है, और उपभोग का मतलब खाना या यूज़ करना, ठीक है। जैसे कि आप, क्या आप भी उपभोक्ता हो, जैसे कि आप गए दुकान पे, आपने ब्रेड लाया, ठीक है, ब्रेड, ब्रेड का पैकेट लाया या बिस्किट का पैकेट लाया, तो बिस्किट आपने खाए ना सारे, तो बिस्किट का क्या करा आपने, उपभोग करा है, क्या करा, उपभोग करा है, समझ गए। ऐसे ही क्लियर होगा धीरे धीरे, ठीक। संतुष्टि को अधिकतम कर सके मतलब, और कि मतलब उपभोक्ता जब खाए ना अपना पैसा खर्च करके तो संतुष्टि को अधिकतम करे, ऐसा ना हो कि बोले कि यार मज़ा नहीं आया खा के, ठीक है। और उत्पादक अपने लाभ को अधिकतम कर सके। अब जब उपभोक्ता ने वो चीज़ खरीदी है तो किसी दुकान वाले से ही तो खरीदी होगी, अब दुकान वाले के पास भी तो मनी आएगा, रुपए आएगी, आएगी नहीं आएगी, मनी आएगी ना दुकानदार के पास मनी, तो दुकानदार का भी तो फायदा हुआ प्लस में, और यहाँ पे उपभोक्ता का भी फायदा हुआ, क्या उसकी भूख मिटी है, उपभोग उसका संतुष्टि मिली है, ठीक है, तो लाभ अधिकतम कर सके तथा समाज अपने कल्याण को अधिकतम कर सके। मतलब सादी बा-, सारी बात यह है कि अर्थशास्त्र क्या है, वो शाखा है जिसके अंदर क्या करे, उपभोक्ता तो कुछ कोई चीज़ खा ले, जैसे बिस्किट खा लिया, और उत्पादक उसे बेच के पैसे कमा ले, और सब लोग खुशी, मतलब उपभोक्ता ये रहा, उत्पादक ये रहा, इसने इसको दिया क्या बिस्किट, इसने इसको दिया पैसा, ठीक है, और दोनों खुश हैं, है ना, दोनों चंगे। इसी को क्या बोलते हैं, इसी व्यवस्था को अर्थशास्त्र बोलते हैं, ठीक है। क्या होता है ये अर्थ, यही होता है अर्थव्यवस्था। ये व्यवस्था कहलाती है क्या, अर्थव्यवस्था कहलाती है। क्या कौन सी व्यवस्था कहलाती है, अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था कहलाती है, ठीक है। ये क्या कहलाती है, अर्थव्यवस्था। और इसी अर्थव्यवस्था के पढ़ने वाले ब-, सिद्धांत को क्या कहते हैं, अर्थशास्त्र कहते हैं। क्या कहते हैं, अर्थशास्त्र। जैसे कि आप अभी अर्थशास्त्री पढ़ रहे हैं, ठीक है, अर्थव्यवस्था के अंदर। अगले पॉइंट पे चलते हैं अब, आर्थिक समस्या। आर्थिक समस्या मतलब जिस भी चीज़ में आर्थिक लगाए ना, तो आपको एक चीज़, एक कीवर्ड याद रखना है हमेशा economics में। अगर किसी भी चीज़ में आर्थिक लगाए ना, तो आर्थिक का मतलब क्या है, पैसा। पैसे से जुड़ी हुई कोई भी चीज़ होगी। आर्थिक क्या होगा, पैसे से जुड़ी हुई कोई भी चीज़। आर्थिक फसल आर-, पैसे से जुड़ी हुई, आर्थिक मदद पैसे से जुड़ी हुई मदद, आर्थिक अकाल पैसे से जुड़ा हुआ अकाल, ठीक है। तो कोई भी चीज़ पैसे से जुड़ी हुई होगी तो आर्थिक कहलाएगी, ठीक, समझ गए। तो आर्थिक क्रियाएं यानी आर्थिक समस्या, अभी आर्थिक समस्या के बारे में बात हो रही है हमारी।
एक मिनट, अब आर्थिक समस्या देख लेते हैं। आर्थिक समस्या चयन की समस्या है, संसाधनों के आवंटन की समस्या है, इसलिए उदय होती है क्योंकि संसाधन दुर्लभ है, संसाधनों का वैकल्पिक उपयोग। अभी मैंने आपको बताया, क्या बताया यहीं समझते हैं। देखो आर्थिक समस्या क्यों होती है, आर्थिक समस्या समस्या क्यों होती है, समस्या कभी भी क्यों आती है, क्योंकि हमें चीज़ों की जरूरत पड़ती है। जब भी हमारी इच्छा होती है ना, क्या होता है हमारी इच्छा, तो समस्या पक्का आएगी, ठीक है। अब यही जो इच्छा है ये क्यों होती है, हमारे पास जैसे कि पैसे हैं सौ रुपये और हमारी इच्छा है क्या हम लैम्बोर्गिनी खरीद लें या बाइक खरीद लें जो एक लाख रुपए की है, तो ऐसा हो सकता है हम सौ रुपये में एक लाख रुपए की चीज़ खरीद लें? नहीं हो सकता। हमारे जेब में है बीस रुपये और हम बोल रहे हैं हम क्या खाएंगे, बर्गर खाएंगे बर्गर किंग का, जो कि सत्तर रुपये का है, तो हो सकता है? नहीं हो सकता ना। तो यही है कि हमारे पास संसाधन क्या है, कम है, जैसे बीस रुपये है, लेकिन हमारी इच्छा क्या है, असीमित। क्या हो रहा है, हमें सत्तर रुपये वाला सामान चाहिए। तो यही तो समस्या आ गई, फिर हम निराश होंगे, हमारे पास ये नहीं है वो नहीं है, बहाने मारेंगे, रोने लग जाएंगे, ठीक है। तो यही क्या होता है संसाधनों के, यही जो पॉइंट था, यही क्या पॉइंट है, समझते रहना, संसाधनों के चयन की समस्या, ठीक है। यही क्या संसाधन दुर्लभ है, मतलब कम है, और संसाधनों का वैकल्पिक उपयोग मतलब अब जैसे हमारे पास क्या था, बीस रुपये थे, हमारे पास एक क्या पिज़्ज़ा है, एक, एक जो पिज़्ज़ा है वो क्या है दो सौ रुपये का, एक क्या है बर्गर है दूसरे नंबर पे, वो क्या है चालीस रुपये का, और एक है जो कि क्या है बीस रुपये का। तो हम कौन सा वाला लेंगे, हम बीस वाला ही तो लेंगे या इससे कम वाला, क्योंकि हमारे पास पैसे तो बीस रुपये है ना, हम ये थोड़ी ले सकते हैं, ठीक। तो यही वैकल्पिक प्रयोग है, समझ गए, मतलब वो विकल्प चुनना जो कि हमारे लिए सहूलियत में हो और हमें फ़ायदा भी दे, समझ गए, यही होता है। अब आर्थिक क्रियाएं, मैंने क्या बताया था, आर्थिक क्या होता है, जो भी चीज़ पैसे से रिलेटेड होगी वो आर्थिक होगा। अब देखो दुर्लभ संसाधनों के प्रयोग से संबंधित है, मतलब जो भी संसाधन कम है उससे संबंधित है। उदाहरण के लिए उत्पादन, उत्पादन का मतलब होता है कोई चीज़ बनाना, जैसे कि कृषि में लोग उत्पादन करते हैं फसल का, अब फसल उत्पादन हो रही है तो पैसा तो मिलेगा ना फसल से। उपभोग है, उपभोग करेंगे तो पैसा खर्च करके ही तो कोई चीज़ खाएंगे, तो पैसे से जुड़ी हुई है ना, इसीलिए आर्थिक क्रिया है। और निवेश, निवेश मतलब कहीं पे अपनी पूंजी लगाना, पूंजी तो लगेगी तो पैसा तो खर्च होगा ही, ठीक है, तो ये भी। और विनिमय मतलब किसी चीज़ को ले के बेचना या किसी संपत्ति को दोबारा से बदलाव करना किसी भी तरह का, उसमें डेवलपमेंट समझ जाओ। तो यही क्या आर्थिक क्रिया है। कोई भी क्रिया जो भी किससे रिलेटेड होगी, कोई भी क्रिया जो कि पैसे से रिलेटेड होगी, देखो जैसे उत्पादन, ठीक, कोई भी क्रिया जो कि पैसे से रिलेटेड होगी जैसे उत्पादन, उपभोग, निवेश, विनिमय, ये सारी आर्थिक क्रियाएं कहलाएगी, ठीक है। अब आ जाते हैं हम व्यष्टि अर्थशास्त्र पे। देखो व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या, अर्थशास्त्र क्या होता है, पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं छोटे में करके।
व्यष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की वह शाखा है जो व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों, एक उपभोक्ता, ध्यान से समझना, और एक उत्पादक से संबंधित आर्थिक समस्याओं का अध्ययन करती है। ठीक है, संसाधन का आवंटन की समस्या व्यष्टि अर्थशास्त्र का एक प्रमुख मुद्दा है। ठीक, देखो अब क्या है कि जो व्यष्टि अर्थशास्त्र है, यहाँ समझ लेते हैं। जो व्यष्टि अर्थशास्त्र है वो क्या है? व्यष्टि अर्थशास्त्र होता है एक, एक होता है व्यष्टि, एक होता है समष्टि। क्या होता है? एक व्यष्टि एक समष्टि। अब ध्यान से समझना फंडा क्या है। जो व्यष्टि है ना, वह ये वे वे से देखो व्यष्टि, ठीक है, और सा से देखना, ध्यान से समझना मैं क्या समझा रहा हूँ। वे वे एस टी, व्यष्टि ऐसे लिखते हैं, ऐसे व्यक्ति लिखते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, जो व्यष्टि होता है ना, व्यष्टि अर्थशास्त्र, वो ना एक व्यक्ति से संबंधित होता है। किससे? एक व्यक्ति से। और जो समष्टि होती है, सम, सा से सब भी होता है, तो समष्टि और सब एक जैसा है ना, तो सब बंदों से रिलेटेड होता है, मतलब सारे के सारे लोगों से, कि भारत में जितने लोग हैं उससे रिलेटेड होगा समष्टि। और जब एक व्यक्ति की बात करेंगे तो क्या रिलेटेड होगा उससे? व्यष्टि। समझ गए? बहुत आसान है ना। क्या है कहानी, क्या थी कहानी कि व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या होगा? जब किसी एक की आदमी की बात करेंगे, एक फैक्ट्री की बात करेंगे, एक गाड़ी की बात करेंगे, या किसी एक भी चीज़ की बात करेंगे, वो होगा व्यष्टि, जिसमें व्यक्ति की बात होगी एक, ठीक है, वह व्यक्ति, ऐसे याद करने के लिए। और समष्टि में क्या होगा? जिसमें सब की बात करेंगे, ठीक है, मतलब एक सारी फैक्ट्रियाँ, पूरा देश, जितनी बिजनेसमैन है वो सारे, तो ये किसमें होगा? समष्टि में। समझ गए? समझ ही गए होगे। अब आप डेफिनेशन देख लेते हैं, समझ ही आ जाएगा, आसान है, इतने अच्छे समझा रहा हूँ, क्यों नहीं आएगा अरे भाइयों। ठीक, व्यष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की वह शाखा है जो व्यक्तिगत आर्थिक इकाइयों, जैसे कि एक उपभोक्ता, एक उत्पादक, मैंने बताया था, से संबंधित आर्थिक समस्याओं का अध्ययन करती है। संसाधनों के आवंटन की समस्या है, ठीक है। और व्यष्टि अर्थशास्त्र का एक प्रमुख मुद्दा है कि एक बंदे की प्रॉब्लम, ठीक है, किसकी? एक बंदे की प्रॉब्लम, समझ गए? तो यही था। अब अगला पढ़ते हैं समष्टि अर्थशास्त्र, ठीक है। अब समष्टि देख लेते हैं। समष्टि अर्थशास्त्र मैंने क्या था, सबकी बात, सबका साथ सबका विकास, ठीक है। समष्टि अर्थशास्त्र क्या है? सबकी बात। यार ये ऊपर कैसे होता है ये समझ नहीं आ रहा मेरे को, बस ये बस वो नीचे ना, अरे यार जो भी है, ठीक। समष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की वह शाखा है, मतलब वो वाली ब्रांच है अर्थशास्त्र की, वो ब्रांच है, वो कहानी अर्थशास्त्र की जो संपूर्ण अर्थव्यवस्था, मैंने बताया था ना सबको एक साथ लेके चलना है, समष्टि मतलब सब, साथ से समष्टि, साथ से सब, सबको एक साथ लेके चलना है, ठीक है। आर्थिक समस्याओं का अध्ययन करती है, उत्पादन तथा रोज, रोजगार। अब उत्पादन की समस्या सबकी समस्या होगी ना भारत की, ठीक है, और रोजगार का स्तर समष्टि अर्थशास्त्र का एक प्रमुख मुद्दा है। इसका क्या था, व्यष्टि का क्या था कि संसाधनों का आवंटन, संसाधन कैसे बटेंगे, ठीक है। आवंटन का मतलब होता है बंटवारा करना। जैसे कि हमने मान लो मैं किसान हूँ, मैंने फसल बन उगा दी, फसल उगाने के बाद अब संसाधन को बांटना भी तो इस फसल को बांटना भी तो है जगह जगह पे, तो यही बांटने का मतलब बेचना भी तो है, ठीक है। यही होती है आवंटन की समस्या। और ये क्या नाम है, समष्टि अर्थशास्त्र में उत्पादन और रोजगार कैसे उगेगा और रोजगार कैसे मिलेगा, ठीक है। अब अगले पे आ जाते हैं बाजार अर्थशास्त्र, जिसे बोलते हैं मार्केट economy, नाम से समझ रहे होंगे आप लोग, मार्केट economy, ठीक है। सॉरी ये पेन ढंग से चल नहीं रहा, गरीब आदमी हम। आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे तभी अमीर बढ़ पाएंगे, ठीक है। एक स्वतंत्र अर्थव्यवस्था, बाजार अर्थव्यवस्था क्या है, स्वतंत्र अर्थव्यवस्था है, जिसमें केंद्रीय समस्याएं क्या, कैसे और किसके लिए उत्पादन करे किया जाए का समाधान पूर्ति और मांग की बाजार शक्तियों द्वारा होता है। देखिए अब क्या है, इसको मैं समझा देता हूँ, ऐसे अच्छे समझा देता हूँ। आइए नीचे देखो क्या होता है, जैसे कि हम अर्थव्यवस्था में हैं, ठीक है। अब हम देखिए ये है कि क्या उत्पादन करें, कैसे उत्पादन करें, इसकी समस्या है। क्या उत्पादन करें, ठीक, कैसे उत्पादन करें और किसके लिए करें, ये ध्यान से समझना। अब देखो ये आपको चाहे कहीं किसी से पढ़ा होगा आपको समझ नहीं आएगा, लेकिन मैं समझा देता हूँ और आएगा अच्छे से, नहीं आए ना अभी वीडियो डिसलाइक करके और कुछ उल्टा बोल के चल जाना, ठीक। क्या उत्पादन करें मतलब, अब देखो मैंने क्या बताया, हमेशा आपको economic में ये समझना है कि आपके पास संसाधन क्या है, सीमित है, मतलब फिक्स है, बहुत कम है, कम मात्रा में। मान लो कि आपके पास सौ रुपये संसाधन के रूप में, ठीक है, पेट्रोल का एग्जांपल दूंगा तो कंफ्यूज हो गए, जैसे पेट्रोल आपके पास सीमित है ना, वैसे मान लो सौ रुपये, तो सौ रुपये में आपको देखना पड़ेगा, एक अर्थव्यवस्था को देखना पड़ता है, मतलब एक देश को देखना पड़ता है, देश मतलब अर्थव्यवस्था, कि क्या उत्पादन करे, क्या वो गेहूं का उत्पादन करे या युद्ध वाले सामान का उत्पादन करे। देखा दो चीज़ है ना, ए का उत्पादन करे या बी का उत्पादन करे। ए में क्या है, गेहूं चावल, या बी में क्या है, युद्ध का सामान और फैक्ट्री वाला सामान, किसका उत्पादन करे, ठीक है। लेकिन रुपए कितने, केवल सौ रुपये, ठीक है। तो इस देश तो ये देखेगा ना कि करते हैं कि सत्तर रुपये में इसका उत्पादन कर लेते हैं और तीस में इसका, अगर ज़रूरत इसकी ज़्यादा है। अगर हमारे पास गेहूं सरप्लस है, ज़्यादा है, तो क्या करेगा देश, सत्तर रुपये इसका उत्पादन कर लेगा और तीस इसका कर देगा, या तो पचास इसका कर लेगा, पचास इसका कर लेगा, अगर दोनों की बराबर जरूरत होगी। समझ गए कि इसका क्या उत्पादन करे वाली क्या समस्या थी। अब आ जाती है कैसे उत्पादन करे, ध्यान से समझते रहना, कैसे उत्पादन करे, ठीक। क्या समस्या है, कैसे उत्पादन करे, ठीक है। कैसे उत्पादन करे में दो चीज़ आती है, ठीक है। एक क्या आती है, कैसे उत्पादन करे, मजदूरों के द्वारा करवाएं या मशीनों के द्वारा। ध्यान से समझना, मशीनों के द्वारा करवाने को बोलते हैं पूंजीवाद, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, और आदमियों द्वारा करवाने वाले को बोलते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था।
ठीक है। तो एक देश या एक अर्थव्यवस्था, एक जैसे भारत की अर्थव्यवस्था, वो भी ये सोचती है कि हम जो हमारा उत्पादन है वो क्या करें, समाजवादी से करवाएँ या पूंजीवादी से। अगर पूंजीवादी से करवाएँगे, मशीनों से करवाएँगे तो देश के जो नागरिक है वो ठुल्ला क्या करेंगे, वो बेरोजगार हो जाएँगे ना सारे के सारे, दिमाग लगाना, बेरोजगार हो जाएँगे। और देश की अगर समाजवादी से करेंगे तो किसी को फिर कंप्यूटर चलाने नहीं आएगा, सारे गंवार के गंवार रह जाएँगे। समझ गए कैसे उत्पादन करें की समस्या ये है कि कैसे उत्पादन करें, किस चीज़ कैसे उत्पादन करें, पूंजीवादी से, पूंजीवादी से करें या समाजवादी से। समाजवादी से करेंगे तो बेरोजगारी तो कम होगी, लेकिन लोग क्या होगा यहाँ पे वो नहीं आएगी, जो मतलब देश का विकास नहीं होगा, ठीक है। पूंजीवादी से विकास होगा और समाजवादी से क्या होगा, रोजगार बढ़ेगा, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपको अच्छे से, अगले उसमें समझाऊँगा जब टॉपिक्स आएँगे। अभी तो ये आपको ऊपर ऊपर से समझा रहा हूँ और ऊपर ऊपर से ऐसे समझा दूँगा ना कि आप भी अभी पूरा पाठ आपको समझ आ जाएगा। अब देखो योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था क्या होती है। योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था, प्लान्ड economy क्या होती है, प्लान नाम से ही जैसे पता लग रहा है। अब देखो जैसे कोई भी सरकार होती है, जैसे अभी मोदी की सरकार आई तो पाँच साल का ना ये प्लान बनाते हैं जब भी सरकार में आते हैं, जिसे पंचवर्षीय योजना कहते थे। अब तो नहीं चल रही पंचवर्षीय योजना, लेकिन पहले चलती थी, ठीक है। क्या पंचवर्षीय योजना, ठीक है, क्या पंचवर्षीय योजना, ठीक। तो जो पाँच साल के लिए सरकार आती है ना, तो क्या करती है सरकार, देखती है कि हमें क्या क्या काम करना है अर्थव्यवस्था में, तो उसको लिखती है, बजट भी बनाती है। जैसे बजट बनाए ये भी प्लान करके बनाए कि डैम बनाने, नदी बना रहे वो भी प्लान करके बनाते हैं, ठीक है। पहाड़ बनाने, मंदिर बनाने, वो भी प्लान करके बनाती है। स्कूल बनाने, हॉस्पिटल बनाने, वो भी प्लान करके बनाती है। तो ये जो प्लान करके बनाती है ना, इसी को प्लान्ड अर्थव्यवस्था कहते हैं, योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था। क्या बिना प्लान करे थोड़ी कुछ काम कर देगी सरकार? आप खुद सोचो, बिना प्लान करे कोई काम कर देगी क्या सरकार? फिर तो हो गया, कभी भी कुछ भी हो रहा होगा फिर देश में। वह अर्थव्यवस्था जिसमें केंद्रीय समस्या क्या, कैसे क्या उत्पादन करे, किस चीज़ का उत्पादन करे, ठीक है, और कैसे करे के लिए उत्पादन किया जाए, इसकी समाधान सरकार द्वारा नियुक्ति अधिकारियों द्वारा किया जाता है। अब यही था सरकार में जो बड़े-बड़े अधिकारी हैं, जैसे कि फाइनेंस मिनिस्टर के साथ वाले, अर्थ जो भी economics में जिन्हें पीएचडी करे, बड़े-बड़े लेवल के economics, यही तो करते हैं जो रिसर्चर लेवल के होते हैं कि देश के लिए क्या अच्छा है, कौन सी स्कीम अच्छी है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जैसे आरबीआई के अंदर बड़े-बड़े ऑफिसर्स हैं, वो तय करते हैं ब्याज बढ़े नहीं बढ़े, कीमत बढ़े नहीं बढ़े, यही सारी चीज़ें, ठीक है। तो यही योजनाबद्ध में आती है, मतलब प्लान में, जो प्लान करके करते हैं। अब आ गया पीपीसी, उत्पादन संभावना वक्र। ये देखो, ये तो आपको बाद में ही समझ आएगा अच्छे से, पर समझा दे रहा हूँ अभी। उत्पादन संभावना वक्र बोलते हैं प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व। दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों को प्राप्त कर, करता है जिनका उत्पादन संसाधनों और तकनीकों द्वारा किया जाता है। मतलब क्या है कि देखो पीपीसी बनता है ऐसे, ठीक है, ऐसे करके, रुक जाओ मैं बना देता हूँ दोबारा अच्छा सा, पीले रंग से लेके, तभी आपको समझ आएगा। ये देखो, ये क्या है, ये पीपीसी है। क्या है ये पीपीसी, इसे बोलते हैं पीपीसी, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व मतलब कि आपके पास यहाँ पे जो संसाधन है ना और यहाँ पे संसाधन है, उसको देख के कि कितना आप बना सकते हो। क्या होता है कि हम मानते हैं हमारी अर्थव्यवस्था में कितने हमारे पास सौ रुपये ही है, मान लो हम मान रहे हैं सौ रुपये, क्योंकि हमारे पास संसाधन सीमित यहाँ पे ऐसे मान लो दस मान लो, चलो हज़ार मान लेते, नहीं तो बोलोगे हर बार सौ मानते हो, ठीक है। तो हज़ार है हमारे पास, तो हमने क्या करा, हमें यहाँ गेहूँ उगाना है और यहाँ पे बंदूकें, ठीक है। तो हमने गेहूँ वाले में कितने लगा दिए, सात सौ रुपये लगा दिए, और यहाँ पे तीन सौ रुपये लगा दिए, समझ गए। तो ये वाला हमें ये ये पता लगा ये ये उग रहा है, ठीक है। तो क्या बताता है पीपीसी उत्पादन संभावना वक्र, यही बताता है कि हमारे पास जितने संसाधन है ना यहाँ पे हज़ार रुपये, इसका हमने वैकल्पिक प्रयोग करके सात सौ इधर लगा के या तीन सौ इधर लगा के या इधर कुछ लगा के इधर कितने पैसे लगा के, ठीक है, हमने जो भी संसाधनों का प्रयोग करके क्या क्या हुआ है या क्या क्या बनाया है, इसी को क्या बोलते हैं पीपीसी, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, कितना उत्पादन करा है, ठीक है। हमारे पास दी गई संसाधन और तकनीक के द्वारा हमने कितना उत्पादन करा है, इसी को किसमें दिखाते हैं, उत्पादन संभावना वक्र में। अब अवसर लागत पे आ जाओ। अवसर लागत होती है एक संसाधन, एक अच्छे संसाधन के लिए दूसरा उससे थोड़ा कम अच्छा संसाधन त्यागना अवसर लागत कहलाती है। मतलब मान लो आपको ना दो नौकरी मिल रही है, एक किसकी दस हज़ार वाली और एक बारह हज़ार वाली। अब ये तो होगी, आप गाली बकोगे, दस इतनी गरीब थोड़ी हम। मान लो आपको दो नौकरी मिल रही है, एक कौन सी, एक पचास हज़ार वाली, एक सत्तर हज़ार वाली। पचास हज़ार वाली में पहले ही आप काम कर रहे थे, आपका रिश्तेदार दे रहा था, ठीक है, और सत्तर हज़ार वाली गवर्नमेंट जॉब है, कोई और दे रहा है, ठीक है। अब जब यहाँ काम कर रहे थे ना आप, अगर आपकी सत्तर हज़ार रुपये मिलेंगे तो आप छोड़ के जाओगे ना, गारंटी छोड़ के जाओगे, किसी के बाप का दम नहीं आपको रोक ले, आप तो भागते भागते जाओगे, ठीक है। तो यही होता है कि एक अच्छी इसके लिए, ये भी तो अच्छा था पहले तभी तो आप यहाँ थे, एक अच्छी लागत के लिए दूसरी अच्छा सर्वश्रेष्ठ, मतलब एक अच्छे के लिए दूसरा छोड़ देना, मतलब इसके लिए ये सत्तर हज़ार वाली के लिए, ये देखो, अरे यार ये बार बार चला जा रहा है। मान लो सत्तर हज़ार वाली के लिए आपने क्या करा, पचास हज़ार हज़ार वाली को लात मार दी ना, तो ये पचास हज़ार वाली एक अच्छे विकल्प के, एक अच्छे ये सत्तर हज़ार वाले विकल्प के लिए आपने दूसरी सबसे अच्छी त्याग दिया, ठीक है, पचास हज़ार को त्याग दिया सत्तर हज़ार के लिए, ठीक है, यही क्या कहलाती है, अवसर लागत। अब इसमें जो लगी है ना लागत, अवसर लागत है, इसकी अवसर लागत कितनी है, सत्तर हज़ार में से पचास हज़ार घटा दो, पता लग जाएगा बीस हज़ार है इसकी अवसर लागत, समझ गए। अब आ जाओ सीमांत अवसर लागत। सीमांत अवसर लागत होती है जब ए वस्तु के लिए बी, बी देखो क्या होता है, मैं आपको समझा देता हूँ अच्छे से, अच्छे से समझ आ जाएगा। अब देखो ए के लिए A B C D E F, ठीक है। अब सीन क्या है कि आप ए के लिए, ए में मिलना है आपको दस रुपये, पेन भी नहीं चल रहा ढंग से यार, प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो यार। एक के लिए आपको मिले दस, इसके लिए मिले ग्यारह, इसके लिए बारह, इसके लिए तेरह, इसके लिए चौदह, इसके लिए पंद्रह, ठीक है। तो क्या होता है, हर एक के बाद दूसरे पे जाने के लिए, एक के बाद हर दूसरे अच्छे पे जाने के लिए, अब इससे अच्छा ये है ना, और इससे अच्छा ये है, और इससे अच्छा ये है, और इससे अच्छा ये है, इससे अच्छा, हर एक पे जाने के लिए आपने क्या करा है, एक एक की त्याग करी है, मतलब जो भी हो एक का पिछले वाले को त्यागा है, ठीक है, एक पे जाने के लिए। और इस सब में है कितने का फर्क, एक एक का, समझ गए। यही होती है सीमांत अवसर लागत। सीमांत अवसर लागत क्या होती है कि हर पिछले वाले पॉइंट के लिए ना आपने कितने त्याग करा अगले पॉइंट पे आने के लिए, यही सीमांत अवसर लागत कहलाती है, समझ गए। इसी को बोलते हैं सीमांत अवसर लागत। क्या बोलते हैं, सीमांत अवसर लागत, मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ए पे जाने के लिए बी को कितना त्याग करा, और सी पे जाने के लिए डी, मतलब सी से आने के लिए बी पे कितना त्याग करा, फिर बी से ए पे आने के लिए कितना त्याग करा। जब इन्हीं को देखते हैं, इसी को सीमांत अवसर लागत होता है। सीमांत का, सीमांत आपको पूरी economics में पढ़ने के लिए मिले। सीमांत का मतलब होता है एक को त्याग कर दूसरे पे, एक को एक्स को त्याग कर वाई पे, ठीक है, ये होता है सीमांत। क्या एक्स को त्याग कर वाई पे जाना, एक्स के लिए वाई को त्यागना, समझ गए। कुछ भी एक के लिए दूसरे को त्यागना, एक घर वाली के लिए बाहर वाली को त्यागना, अरे बाहर वाली के लिए घर वाली को त्यागना, ठीक है, ये हो जाएगा। देखो शकल, तो यही होता है आपका, ये पूरा हो जाता है, ठीक है। तो आप बताओ वीडियो मेरे को तो मेरे को लगा है आपको समझ आ गया हो, क्योंकि मैंने अच्छे थोड़ी मेहनत करी है, तो स्माइल आ जाए नीचे सबके चेहरे पे। तो लाइक करो, शेयर करो, ये तो बोलूँगा नहीं, बस एक सब्सक्राइबर बढ़ा दो अपने हाथों से, ठीक है। तो यही थे economics, और ऐसे ही रोज आएंगे, ठीक है। अब आप इसकी वीडियो बनाने लग गया हूँ तो आएंगे ही, समझ आने आए तो कमेंट करके पक्का बताए कि ऐसे ही समझ नहीं आया या ऐसे और अच्छे से वीडियो बनाओ, ठीक है। और बाकी धन्यवाद, ऐसी ही बनती रहेगी वीडियो। मैं आपका दोस्त dm Pandit आपसे विदा लेता हूँ अभी, लेकिन इस चैप्टर की वीडियो आने भी बाकी है पूरी।